और आज हम जो बात करेंगे वो DRAFTING एंड PRESENTATION के हवाले से बात करेंगे। सो, रिपोर्टिंग में या राइटिंग में न्यूज़ रिपोर्टिंग न्यूज़ राइटिंग और DRAFTING इसमें बेटा फ़र्क क्या हो सकता है? थोड़ा सा इस बात को ज़रा समझ लें आप। देखें एक रिपोर्टर जो है जो फील्ड में काम करता है चाहे वो आपका कॉरस्पॉन्डेंस हो चाहे वो रिपोर्टर हो कोई भी नाम आप उसको दे लें लेकिन उसकी जो वर्किंग है जो उसकी बेटा वर्किंग उनकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं वो आलमोस्ट सेम हैं कि उन्होंने किसी भी वाक़े को किसी भी इवेंट को जो है वो रिपोर्ट करना है। जैसे न्यूज़ की हम आम सी अगर सिंपल सी डेफिनेशन करें तो to report an event as it occurred किसी वाक़े को बिल्कुल वैसे ही रिपोर्ट करना जैसे वो वाक़या हुआ है। वेरी सिंपल सी डेफिनेशन है। आप इसको किसी भी तरह से चेक कर लें कि किसी वाक़या को to report an event as it occurred इतनी बात भी काफ़ी है टू रिपोर्ट एन इवेंट लेकिन न्यूज़ में हमेशा बेटा ऑब्जेक्टिविटी का ख्याल रखना पड़ता है। बायसनेस न्यूज़ में आ सकती। सो, लिहाजा जब हम ये बात करते हैं to report an event as it occurred तो इसका मतलब है कि किसी वाक़े को ऐसे ही रिपोर्ट करना कि जैसे बेटा वो वाक़या हुआ है। सो, अब वो रिपोर्टिंग आपका कोई नुमाइंदा कर रहा हो वो रिपोर्टिंग आपका पेड रिपोर्टर कर रहा हो स्टाफ रिपोर्टर कर रहा हो कोई फ्रीलांसर कर रहा हो कोई भी कर रहा हो तो उन्होंने किसी वाक़े को जब देखा तो एज इट इज़ वो रिपोर्ट करके आपको तो ये है to report an event write करना किसी चीज़ को। हाँ वो हम पढ़ चुके हैं कि हमने जब ख़बर बनानी है तो फिर किस तरह से कौन सा जो स्टाइल है वो अपनाना है रिपोर्टिंग के लिए राइटिंग के लिए। अब जब बेटा एक चीज़ रिपोर्ट हो जाती है तो रिपोर्ट होने के बाद वो कहाँ जाती है? फ़र्ज़ करें you are working as a correspondent or reporter for any media organization और आपने एक वाक़ये को देखा और उसकी न्यूज़ बना के आपने उसको रिपोर्ट कर दिया। सो आप उसको कहाँ रिपोर्ट करेंगे बेटा? आप उसको रिपोर्ट करेंगे डेफिनेटली अपनी media ऑर्गेनाइजेशन जिससे आप वाबस्ता हैं उसके ऑफिस में। वो न्यूज़ एजेंसी हो, वो अखबार हो, वो रेडियो हो, वो टेलीविज़न हो। तो जब आप उसके ऑफिस में अपनी चीज़ को, उसको कहते हैं फ़ाइल करना, टू फाइल द न्यूज़, आप अपनी ख़बर को फाइल कर देंगे, ठीक है? आपकी ज़िम्मेदारी ख़त्म हो गई। देन आप उसके साथ क्या होने वाला है? अब आपने तो रिपोर्ट फाइल कर दी, खबर आपने दे दी, और जैसी खबर आपने फाइल की है एज इट इज़ तो नहीं छपेगी, और ज़ाहिर अगर एज इट इज़ भी छपनी है तो उसको कौन छापेगा या उसको ऑन एयर कौन लेके जाएगा, ठीक है? तो ये जो बेसिकली उसके बाद का मरहला है, ये बेटा पहला मरहला था जिसको हम कहते हैं रिपोर्टिंग के हवाले से, वो रिपोर्टिंग सेक्शन का है। और दूसरा मरहला जो है यहाँ पे शुरू हो जाता है न्यूज़ सेक्शन की ज़िम्मेदारी। किसी भी टेलीविज़न, अखबार में, रेडियो में एक newsroom होता है जो कि लाइक अ बैकबोन किसी भी media ऑर्गेनाइजेशन में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है। और जो newsroom है बेसिकली वही ख़बरों को सार्ट आउट करता है। मतलब फ़र्ज़ करें कि आपके टेलीविज़न के ऑफिस में या newsroom में डेली तीन चार हज़ार ख़बर लैंड कर रही है, फाइल होके आ रही है न्यूज़ एजेंसी से, मॉनिटरिंग से, रिपोर्टिंग से, ब्यूरोज से और अदर सोर्सेज से। तो वो ज़ाहिर है कि सारी की सारी खबर आप टीवी पे नहीं चला सकते, सारी की सारी खबर आप newsroom में अखबार में नहीं छाप सकते। तो आपने उसको जो है वो क्या करना है, उसकी सॉर्टिंग करनी है। तो उसकी सॉर्टिंग से लेके फिर ख़बर बनाने तक जो चीज़ आपने सॉर्ट आउट कर ली है कि ये ये चीज़ें हमने लगानी हैं या चलानी हैं, मसलन एक रन डाउन के लिए आपने आठ ख़बरें सेलेक्ट की हैं, तो अब उन आठ ख़बरों को आपने अब उनकी DRAFTING करनी है, उनके साथ अगर कोई जो है वो वीडियो ऐड करनी है, उनके साथ आपने कोई वॉइस ओवर ऐड करना है, तो वो सारा उसको फाइनल करने के बाद फिर आप उसको ऑन एयर के लिए भेजते हैं। तो ये जो बेटा DRAFTING है और PRESENTATION है, ये दो मरहले हैं रिपोर्टिंग के बाद। जब हम बेटा प्रिंट media की बात करते हैं तो वहाँ पे हम सिंपल newsroom का लफ्ज़ जो है वो यूज़ करते हैं, और जब हम जो है वो टेलीविज़न के लिए बात करते हैं तो देन हम E N P electronic news production के नाम से या इलेक्ट्रॉनिक newsroom के नाम से आप उसको कह लें, ये लफ्ज़ हम यूज़ करते हैं। तो क्रू का लफ्ज़ आपने ऑलरेडी सुना हुआ है, हमने शायद एक दो दिन पहले भी बात की थी, जैसे हाँ कल ही मेरा ख्याल है डी एस एन जी के हवाले से बात हो रही थी, तो उसमें जैसे जहाज़ का क्रू होता है जिसमें कैप्टन है और बाकी लोग चीज़ें हैं, इसी तरह से हम इसके लिए भी क्रू का वर्ड जो है वो यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले जो चीज़ है वो है न्यूज़ एडिटर। न्यूज़ एडिटर ख़बरों को सॉर्ट आउट करता है और की रोल जो होता है वो न्यूज़ एडिटर का होता है। अकॉर्डिंग टू पॉलिसी भी चीज़ें शामिल होती हैं। तो न्यूज़ एडिटर चूँकि मुलाजिम होता है उस अदारे का, तो इस हवाले से आ, उसको अंदाज़ा भी होता है कि कौन सी चीज़ ऑन एयर करनी है, कौन सी चीज़ ऑन एयर नहीं करनी है। तो पहला काम जो है वो न्यूज़ एडिटर का है टू सेलेक्ट द न्यूज़ कि कौन सी खबरें जो हैं वो ऑन एयर जाएंगी। उसके बाद जो है वो और फिर इस हवाले से वो गाइड भी करता है कि किसको आपने टॉप प्रायोरिटी पे रखना है, किसको सेकंड पे, किसको थर्ड में, ये फैसला भी न्यूज़ एडिटर करता है। स्क्रिप्ट राइटर और स्क्रिप्ट एडिटर, समटाइम आपके पास फुटेज आ जाती है किसी भी न्यूज़ के हवाले से, लेकिन उसके साथ जो अल्फाज जो लिखे जाते हैं उसको हम टेलीविज़न की इस्तिलाह में और रेडियो की इस्तिलाह में स्क्रिप्ट राइटिंग कहते हैं। तो वो जो कंटेंट राइटिंग है या स्क्रिप्ट राइटिंग है उसके लिए भी आपको सम जैसे हम अखबार में देखते हैं कि हमें कुछ खबरें रीराइट करनी पड़ती हैं, इन्फॉर्मेशन होती है लेकिन वो इस काबिल नहीं होती कि वो ख़बर की उसको हम आ, उसको ख़बर कह सकें। तो वहाँ पे जो रीराइट करना पड़ता है, यहाँ पे आपको उसी को हम कह लें कि आपको स्क्रिप्ट राइटिंग करनी पड़ती है। फुटेज के साथ अगर आपके पास कोई कंटेंट नहीं है तो आप उसको लिखेंगे। और सम टाइम जो आपके पास रिपोर्ट आई है वो बहुत लंबी चौड़ी है या उस पर बहुत ज़्यादा लिखा हुआ है, तो फिर आप उसको ख़बर की शक्ल में देते हैं और जितने अल्फाज आपको रिक्वायर्ड होते हैं उतने अल्फाज में आप जो है वो उसको लेके आते हैं ताकि आप उसको ऑन एयर कर सकें। हाँ, इसी तरह से वीडियो टेप रिकॉर्ड जो एडिटर है वो आपको जब उसके लिए आप जो है वो ज़ाहिर अगर फुटेज लंबी चौड़ी है तो उसको आपने एडिट कराना है। कल भी हमने बात की थी कि कौन से जो है वो अकॉर्डिंग टू द स्क्रिप्ट आप फिर उसकी एडिटिंग करते हैं कि जो बिल्डिंग्स, जो मामला, जो अफराद, जो चीज़ें आप दिखा रहे हैं उसी के अकॉर्डिंगली जो है वो एडिटिंग हुई हुई हो। क्योंकि अगर एडिटिंग प्रॉपर नहीं होगी तो आप बोल कुछ और रहेंगे, स्क्रिप्ट कुछ और लिखा होगा और जो फुटेज है वो कुछ और चल रही होगी। ग्राफिक आर्टिस्ट की हमें बहुत ज़रूरत पेश आती है। जैसे हमने बजट पेश किया है और उस हवाले से आपने बताना है आ, कुछ कॉलम्स बना के, पाई चार्ट्स बना के, कुछ ग्राफिक्स बना के, किसी चीज़ की हाइट को शो करना है, किसी चीज़ की लो को शो करना है, तो वो हमेशा एक तो दिलचस्पी का आंसर उसमें बढ़ता है, दूसरा उसके लिए जो देखने वाला है उसके लिए अंडरस्टैंडिंग बड़ी बेहतर हो सकती है। मसलन आपने 2010, 2011, 12 इस तरह से लिखा और ग्राफिक्स की मदद से डाटे को शो किया कि किस साल में डाटा कितना था, तो वो आपको ज़्यादा बेहतर जो है उससे देखने वाले को, सुनने वाले को अंडरस्टैंडिंग भी होती है और इस तरह से वो आपकी ख़बर को ज़्यादा दिलचस्पी बनाता है। वॉइस ओवर प्रोफेशनल के लिए ज़रूरी है कि वो लोग वॉइस ओवर कराएं जिनकी आवाज़ अच्छी हो। अच्छी से मुराद ये है कि वो आवाज़ ऑन एयर जाने के काबिल हो, ठीक है। ज़रूरी नहीं कि हर शख्स की आवाज़ जो है वो एक जैसी हो और वो रिकॉर्डिंग करा सके। तो इसलिए सम टाइम अखबार में कुछ लोग प्रोफेशनल्स होते हैं और कुछ लोग जो हैं उनकी आवाज़ की टोन और पिच इस तरह से होती है कि उनको रखा ही इसलिए गया होता है। <coughs> सॉरी, जिस तरह से आप टेलीफोन पे सुनते हैं या कभी आप किसी को कॉल मरा रहे हों तो उस पर सुनते हैं या टेलीफोन एक्सचेंज में सुनते हैं कि वो प्रोफेशनल से <coughs> वॉइस ओवर करा के उसकी रिकॉर्डिंग की गई होती है। इसके अलावा कुछ स्किल्स की और भी ज़रूरत होती है तो उसके हम उसके लिए हम कह सकते हैं मल्टी स्किल्ड। वो शख्स जो मुख्तलिफ स्किल्स के मुतल्लिक जानता हो। समटाइम ज़रूरी नहीं है कि आप उसके लिए बाकायदा से एजुकेशन लेके आएँ, बाकायदा से डिग्री लेके आएँ। कुछ लोग रेलिवेंट एजुकेशन नहीं भी होती लेकिन वो काम कर कर के इतने एक्सपर्ट हो चुके होते हैं कि आप उनको प्रोफेशनल जो है वो कह सकते हैं। तो ये वो क्रू है जिसकी हमें ज़रूरत होती है किसी भी इलेक्ट्रॉनिक newsroom में ख़बर को ऑन एयर करने के लिए।
इसके बाद है जी PCR, production control room from where the news bulletin is controlled given commands. ठीक है जी, तो पीसीआर बोलते हैं production कंट्रोल रूम को, जहाँ से कोई भी bulletin जो है उसको कमांड किया जाता है, उसकी जो कंट्रोल है उसके। अगर आप लोगों ने गौर किया हो तो एक छोटा सा माइक जो है वो हमेशा जब भी आप टेलीविज़न प्रोग्राम देख रहे होते हैं तो एंकर में, एंकर पर्सन या जो भी मेज़बान है उसके कान में लगा होता है। और जिस तरह से आप न्यूज़ के दौरान एंकर्स को देखते हैं तो वो सवाल कर रहे होते हैं तो वो बेसिकली खुद नहीं बोल रहे होते हैं, उनको पीछे से जो प्रोड्यूसर है कंट्रोल रूम में बैठा हुआ वो उनको बता रहा होता है कि अब आप ये सवाल करें, अब आप ये सवाल करें। सो इस हवाले से ये टर्मिनोलॉजी थोड़ी बहुत जो है इसका आपको अंदाज़ा होना चाहिए। वैसे तो सारी चीज़ें जब आप वर्किंग में जाते हैं प्रैक्टिकली तो ज़्यादा बेहतर, बल्कि बेहतर समझ आती ही तब है। ये तो सिर्फ फ़िलहाल हम एक जस्ट आपको हो ना हो जाए इस हवाले से तो चीज़ें हम यहाँ पे बयान कर रहे हैं। एमसीआर जो है वो master control room from where video stories clips are played as per the command of PCR. So production control room जो है वो कमांड देता है एमसीआर को और उसके अकॉर्डिंगली वो चीज़ें वहाँ पे डिस्प्ले होती हैं। वॉइस ओवर हम पहले भी बात कर चुके हैं। The audio given to final script in a special room with minimum disturbance, कि वहाँ पे कोई आवाज़ नहीं, ये बाकायदा से कमरे बने होते हैं वॉइस ओवर के लिए जहाँ पे जो वॉइस प्रूफ होते हैं वहाँ पे कोई और आवाज़ नहीं जा सकती, तो वहाँ पे जाके सम टाइम रिपोर्टर अपनी आवाज़ में भी कराते हैं और अगर उनकी अपनी आवाज़ इतनी अच्छी नहीं है, अच्छी से मुराद ये है कि हम इसको जब अच्छे का लफ्ज़ बोल रहे हैं तो वो ये नहीं कि हम उसकी आवाज़ को कोई बुरा कह रहे हैं, मतलब ये कि कुछ आवाज़ का रिदम, जो टोन, उसकी पिच, वो इस काबिल नहीं होती कि वो जब उसको आप किसी रिकॉर्डिंग से गुजारते हैं या स्पीकर से गुजारते हैं तो वो आवाज़ों कानों को भली लगे। तो इस हवाले से आलमोस्ट रिपोर्टर कर लेते हैं, लेकिन अगर किसी का नहीं है तो वो किसी और से वॉइस ओवर उसका जो है वो करवा लिया जाता है। newsroom की हम डिटेल में बात कर चुके हैं, where all the journalist sit together and work. Journalist ये आपको पता होगा इस हवाले से कि अगर हम उसकी डेफिनेशन करें, कैमरा उठाने वाला जर्नलिस्ट नहीं होता, प्रॉम्प्टर से देख के ख़बरें पढ़ने वाला एंकर जर्नलिस्ट नहीं होता। अब आप खुद वो खुद को जर्नलिस्ट डिक्लेयर करते रहें, टेलीविज़न या अखबार के दफ्तर में या किसी media ऑर्गेनाइजेशन के दफ्तर में काम करने वाला हर शख्स जर्नलिस्ट नहीं होता, ठीक है। सो जर्नलिस्ट बेसिकली वो जो क्रिएट कर सकता है चीज़ों को, जो गैदर करता है चीज़ों को न्यूज़ के हवाले से, जो कलेक्ट करता है, जो प्रेजेंट करता है, तो उस हवाले से कैमरामैन, एंकर पर्सन और बाकी सारे जो टेक्निकल स्टाफ है वो वो जर्नलिस्ट की डेफिनेशन में या कैटेगरी में नहीं आते हैं। तो इसलिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि वो जर्नलिस्ट जो वहाँ पे बैठते हैं वो सारे वही हैं जो वर्किंग कर रहे होते हैं ख़बर के साथ।
प्रोड्यूसर बहुत अहम शोबा है, बहुत अहम अहदा है। सो आप जो कह लें कि ये एज ए जो बाप या माँ सारा चीज़ों को उसका काम कर रहा होता है, की पोस्ट होती है ये। So who is associated with production of news, तमाम production का जो मरहला है ख़बर के फाइल होने से लेके ऑन एयर जाने तक, तो उसमें प्रोड्यूसर का रोल बड़ा अहम होता है। वो ओवरलुक कर रहा होता है, सारी चीज़ों को मॉनिटर कर रहा होता है। और वीडियो एडिटर, वीडियो एडिटर जो है वो हू एडिट्स द स्टोरी, जिसमें फुटेज के हवाले से हमने बात की थी। अब ये ज़रा आप स्ट्रक्चर देख लें newsroom का, जो ऑन एयर न्यूज़ होती हैं। वैसे मैंने आपसे बात की थी, अगर आप किसी अखबार सॉरी टेलीविज़न के दफ्तर में जाएं तो आपको चीज़ें ज़रा ज़्यादा बेहतर तरीके से कभी आप विज़िट करें तो नज़र आएंगी कि किस तरह से ऑन एयर चीज़ें जाती हैं। आप अगर ज़्यादातर लोग पिछले सेशन में पिंडी इस्लामाबाद के थे तो उस हवाले से पीटीवी का अगर आपका जो है वो चांस मिले आपको तो उसको ज़रूर विज़िट करें, क्योंकि उसमें वहाँ पे जो इक्विपमेंट है और जो बाकी मामला वो बहुत अच्छे हैं, रादर जो प्राइवेट जो प्रोडक्शन हाउसेस हैं या प्राइवेट टीवी चैनल्स हैं। ये हम बात कर चुके हैं जी PCR, producer, audio mixer control, video mixer controller, switcher, cameras. एक से ज़्यादा कैमरे लगे होते हैं स्टूडियो में, तो कभी एक एंगल से आपको ख़बर दिखाई जा रही होती है, कभी दूसरे कैमरे को ऑन किया जा रहा है। इसके बाद आप देख रहे हैं कि स्टूडियो, उसके अंदर जो है वो एंकर, कैमरामैन और कुछ गेस्ट जो हैं वो भी हो सकते हैं। और उसके बाद जो है वो MCR master control room जो है वो आपका।